हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज जो हम ये वीडियो डिस्कस करने जा रहे हैं तो ये पेपर है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट अकाउंट का। तो दोस्तों ये आज के दिन जो है सताईस दिसंबर 2020 को कंडक्ट किया गया था हमीरपुर बोर्ड के द्वारा। तो इवनिंग सेशन में ये एग्ज़ाम हुआ था। तो इसका हम जो है आज जीके सेक्शन जो है इस जो पेपर का इस पार्ट में डिस्कस करने जा रहे हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट हमारा आएगा वो जो आपका हिंदी, इंग्लिश और जो भी रीजनिंग और जो भी इस एग्ज़ाम में क्वेश्चन आए थे सभी को हम इस जो है अगले जो पार्ट हमारे आएंगे उसमें हम जो है डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Knowledge_Guru यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। आपको जब भी हम नेक्स्ट सेकंड पार्ट जो है अपलोड करेंगे तो उसकी वीडियो का जो आपको नोटिफिकेशन आएगा वो आपको ऑटोमेटिक आपके फ़ोन पर आ जाएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं और इसके कट ऑफ के बारे में भी हम आपको बताएंगे और जब हमीरपुर बोर्ड के ऑफिशियल answer_key आएगी तो उस वक्त भी हम आपको पूरी जानकारी जो है इस एग्ज़ाम के बारे में जो है देंगे। तो सबसे पहला प्रश्न हमारे पास आता है, हिमाचल प्रदेश की सबसे जो लंबी नदी है तो ये है सतलुज नदी। और सबसे छोटी नदी की अगर हम बात करें तो सबसे छोटी नदी है यमुना नदी। और जल जल घनत्व की दृष्टि से अगर हम बात करें तो चेनाब नदी है, लेकिन इसमें जो प्रश्न पूछा गया है सबसे लंबी नदी तो सतलुज नदी, ये ऑप्शन जो है बी सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है तो ये है पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। तो पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर ऑप्शन सी इसका सही होगा। और दोस्तों आपके लिए प्रश्न हमारे जो इस वीडियो में हम मैं पूछूंगा आपसे कि हिमाचल प्रदेश का जो सबसे बड़ा जिला है उसका क्षेत्रफल कितना है, कमेंट बॉक्स में आपने बताना है। और हमीरपुर बोर्ड के अगर किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हर जो हमीरपुर बोर्ड का एग्ज़ाम होता है सबकी नोटिफिकेशन इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से दी जाती है और स्टडी भी जो है हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से करवाई जाती है। तो दोस्तों एच पी जी के की और हमीरपुर बोर्ड के जितने भी क्वेश्चन पेपर डिस्कस किए जाते हैं और जो प्रीवियस ईयर के एग्ज़ाम हुए सभी के जो वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। और आने वाला कोई भी आपका एग्ज़ाम होगा हमीरपुर बोर्ड का तो उसके लिए भी हमने हमीरपुर बोर्ड की एच पी जी के जितने भी एग्ज़ाम में जो प्रश्न पूछे गए थे सभी की हमने एक जो है वो पार्ट वीडियो बनाई हुई है। तो अभी तक हमने जो है 25 पार्ट जो है उसमें कंप्लीट कर दिए हैं, तो अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि हिमाचल प्रदेश का सबसे सूखा जो प्रदेश है वो कौन सा है, तो स्पीति है। और स्पीति किस जिले के अंतर्गत पड़ता है, तो दोस्तों अगर इसकी बात करें तो ये पड़ता है लाहौल स्पीति जिले के अंतर्गत। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि नगर नगर विकास ब्लॉक हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये है ऑप्शन डी कुल्लू जिले के अंतर्गत। तो दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जो है पोरी मेला मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी जो है लाहौल स्पीति के अंतर्गत ये मनाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जो है चौंतरा घाटी स्थित है? तो चौंतरा घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका आपने ऑप्शन जो है बताना है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर कि चौंतरा घाटी जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है, और मैं आपको इसका आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, तो वहाँ से आप जो है इसका आंसर देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि जो प्रश्न नेक्स्ट हमारे पास आता है कि हिमाचल प्रदेश के जो नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास है कि चंबा जो अधिराज्य स्थापित किया गया था, तो इसका सही जवाब होगा कि चंबा की जो स्थापना की गई थी तो ये की गई थी चंबा राज्य की मेरू वर्मन के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है किस दिल्ली जो सुल्तान थे तेरह सौ सैंतीस एडी में कांगड़ा किले को जीता था, तो इसका सही जवाब होगा मोहम्मद बिन तुगलक। तो उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि किस गवर्नर जनरल ने पहली बार जो है अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में शिमला की मुलाकात ली थी, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है आपका option number C Lord Amherst. तो उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि हिमाचल प्रदेश के जो पार्ट सी राज्य बना, तो ये बना पार्ट सी, देखिए दोस्तों पार्ट सी बना उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन के बीच। और मुख्य आयुक्त क्षेत्र कब से कब तक रहा, तो 1948 से लेकर उन्नीस सौ इक्यावन तक रहा। उसके बाद जो है ग श्रेणी का राज्य बना पार्ट सी का, और उसके बाद केंद्र शासित प्रदेश बना उन्नीस सौ छप्पन से लेकर इकहत्तर तक। तो 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला और ये जो है अठारहवां राज्य हिमाचल प्रदेश का जो भारत का बना। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें, हिमाचल प्रदेश में बनेर जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी कौन सी है, तो इसका सही जवाब होगा option number A H P S E B. उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि हिमाचल प्रदेश के में किस जगह पर जो है सी एस आई आर जो कॉम्प्लेक्स स्थित है, तो इसका सही जवाब होगा option number D Palampur Kangra के अंतर्गत जो है ये पड़ता है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास जो पूछा गया था ये प्रश्न था कि हिमाचल बॉर्डरलैंड पुस्तक किसने लिखी, तो इसका सही जवाब होगा Ram Rahul, option number A इसका सही होगा। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि सिकरी लोक नृत्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जो है वो किया जाता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए चंबा। तो दोस्तों ये जो जो सूही मेला लगता है तो उस मेले के अंतर्गत जो है ये जो वहाँ की महिला हैं उनके द्वारा जो है सिकरी लोक नृत्य किया जाता है। तो दोस्तों अगर आपको नेक्स्ट पार्ट इस वीडियो का चाहिए और इस जो क्वेश्चन पेपर था आठ सौ पंद्रह जिसका पोस्ट कोड था जूनियर ऑफिस असिस्टेंट अकाउंट्स का, तो दोस्तों इसका नेक्स्ट पार्ट आपको जो आप इस चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएगा। और अगर तक अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। आपको नेक्स्ट पार्ट मिलते ही जो हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से जब अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से जो है वो पार्ट का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।